नमस्कार, मेरा नाम है विक्रम पांडे और आप ये वीडियो न्यू Education Point के तरफ से देख रहे हैं। कक्षा नौ, भारत का पुरातन विद्यापीठ नालंदा, जो कि राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखित है, जो कि हमारे प्रथम राष्ट्रपति भी थे। यह निबंध सारांश के रूप में मैं आपके सामने न्यू Education Point की तरफ से लाऊंगा। भारत का पुरातन विद्यापीठ नालंदा भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखित निबंध है। ये क्या है? एक निबंध है जिसमें उसके गौरवशाली अतीतों को प्रकट किया गया है। नालंदा ज्ञान के क्षेत्र में एशिया महाद्वीप में अद्वितीय था। लगभग 600 वर्षों तक नालंदा एशिया का चेतन केंद्र बना रहा। मगध की प्राचीन राजधानी राजगीर से नालंदा सात मील उत्तर की ओर बसा हुआ है। कितना मील उत्तर? तो सात मील उत्तर। नालंदा का प्राचीन इतिहास भगवान बुद्ध और महावीर के समय तक जाता है। यहाँ देश विदेश के कई छात्र उस समय शिक्षा ग्रहण करने के उद्देश्य से आते थे। उनमें चीन के फाहियान और यु युवान चोंग नामक यात्री आए थे। सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के काल में नालंदा अपनी उन्नति के शिखर पर था। नालंदा का शिक्षा क्रम बड़ा ही व्यवहारिक, बौद्धिक और बुद्धि से तैयार किया गया था। उसे पढ़कर विद्यार्थी दैनिक जीवन में अत्यधिक सफलता प्राप्त करते थे। उस समय के तत्कालीन विद्वानों में योग शास्त्र के सबसे बड़े विद्वान शीलभद्र माने जाते थे। साहित्य और धर्म के अतिरिक्त नालंदा कला का भी एक प्रसिद्ध केंद्र था, जिससे अपना प्रभाव नेपाल, तिब्बत, हिंद एशिया व मध्य एशिया की कला पर भी डाला।
नालंदा की कांस्य मूर्तियाँ अत्यंत सुंदर और प्रादु उत्पादक थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की पूर्ण इच्छा थी कि कला, शिल्प, साहित्य, धर्म, दर्शन और ज्ञान का एक बड़ा केंद्र नालंदा पुनः स्थापित हो और आज नालंदा अपने उच्च शिक्षा के लिए भी जाना जाता है। ये पाठ का जो समरी है, आप न्यू Education Point के तरफ से मैं विक्रम पांडे आपके लिए लाया हूँ। जय हिंद, जय भारत।